नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। मेजबान भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए चार मैचों की टेस्ट सीरीज के पहले दो मुकाबलों के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी आइसीसी ने टेस्ट रैंकिंग जारी की है। ताजा टेस्ट रैंकिंग में सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा को जबरदस्त फायदा हुआ है, जबकि ऑलराउंडरों की रैंकिंग में आर अश्विन ने बाजी मारी है। बल्लेबाजी रैंकिंग में भी आर अश्विन ने लंबी छलांग लगाई है। रोहित शर्मा चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेले गए पहले मुकाबले के बाद आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में तेईसवें नंबर पर खिसक गए थे। वहीं चेन्नई में खेले गए दूसरे मैच के बाद वो चौदहवें नंबर पर पहुंच गए हैं। रोहित शर्मा ने नौ पायदानों की लंबी छलांग लगाई है। पहले टेस्ट मैच के बाद वो पांच पायदान नीचे खिसके थे। ऐसे में उनके लिए वापसी करना जरूरी था और उन्होंने स्पिनरों की मददगार पिच पर शानदार शतक जड़ा। उधर R Ashwin ICC test ranking में बतौर ऑलराउंडर इस मैच से पहले छठे स्थान पर थे, लेकिन चेन्नई में शतक लगाने के साथ साथ फाइव विकेट हॉल लेने वाले अश्विन अब पांचवें नंबर पर पहुंच गए हैं। गेंदबाजी की रैंकिंग में वो सातवें नंबर पर ही हैं, लेकिन उनकी रेटिंग पॉइंट्स में उछाल देखने को मिला है। इसके अलावा बतौर बल्लेबाज आर अश्विन की टेस्ट रैंकिंग पंचानवे थी, लेकिन इस शतक जड़ने के बाद वो इक्यासीवें स्थान पर पहुंच गए हैं। Rishabh Pant ने भी टेस्ट क्रिकेट में करियर की बेस्ट रैंकिंग हासिल कर ली है। चेन्नई में खेले गए दूसरे टेस्ट मैच में इंग्लैंड के खिलाफ नाबाद अर्धशतक जड़ने वाले Rishabh Pant तेरहवें पायदान से ग्यारहवें पायदान पर पहुंच गए हैं। Rishabh Pant की टेस्ट में ये बेस्ट रैंकिंग है। उनसे ऊपर भारतीय खिलाड़ियों की बात करें तो चेतेश्वर पुजारा और विराट कोहली ही हैं। इस मैच के बाद अजिंक्य रहाणे की रैंकिंग थोड़ी गिर गई है। आपको बता दें, सीरीज के बाकी बचे मैच मोटेरा में खेले जाएंगे। तीसरा टेस्ट मैच डे नाइट है जो चौबीस फरवरी से खेला जाएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।